साथियों, मेरी आवाज जहाँ तक पहुँच रही है, आप कांग्रेस के एक-एक कार्यकर्ताओं को और विभिन्न माध्यमों से जो हमारी बात सुन रहे हैं, आप तमाम आदरणीय बुजुर्गों का, नौजवान दोस्तों का, माताओं बहनों का, किसान मजदूर भाइयों का, मेहनत मजदूरी करके ठेला रिक्शा चला करके सरकारी और निजी क्षेत्रों में काम करके अपने परिवार का भरण पोषण करने वाले आप तमाम आवाम का क्रांतिकारी इस्तकबाल करता हूँ, आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, मैं आपसे अपनी कुछ बातें साझा करना चाहता हूँ। उससे पहले मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ हमारे पार्टी के तमाम वरिष्ठ नेताओं को कि आज उन्होंने बड़ी मशक्कत से मुझे यहाँ लाने में, आपके मौजूद पहुँचाने में मेहनत की है, क्योंकि आजकल दिल्ली पुलिस हम पे ज़्यादा मेहरबान है। दिल्ली पुलिस मेहरबान है और इस बात से हमको कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअली इस बात से हम लोग खुश हैं कि पुलिस अगर विपक्ष को डंडा ना मारे, पुलिस अगर विपक्ष के कुर्ते ना फाड़े, पुलिस अगर विपक्ष को डिटेन ना करे, हिरासत में ना डाले, पुलिस अगर विपक्ष को जेल में डाले, ईडी अगर विपक्ष के नेताओं को परेशान ना करे, सीबीआई आपके घर पे रेड ना मारे, इनकम टैक्स का छापा ना मारे, तो समझिए आप देश के लिए लड़ नहीं रहे हैं। और हम दिल्ली पुलिस को धन्यवाद देना चाहते हैं कि हम देश की जनता के लिए लड़ रहे हैं और आपकी एक-एक परेशानी को झेलने के लिए तैयार हैं। लेकिन एक बात हम दिल्ली पुलिस के सिपाहियों को जरूर कहना चाहते हैं। भाई साहब, आप आते हैं साधारण परिवार से, आप आते हैं किसान मजदूर के परिवार से, आप आते हैं गरीब परिवार से। आप जो हमारे ऊपर डंडा चला रहे हैं ना, एक्चुअली आप अपने ही भविष्य पे और अपने ही मुद्दों के ऊपर डंडा चला रहे हैं। इस बात को याद रखिएगा, इस बात को याद रखिएगा। और रिकॉर्ड तो करते ही आप लोग, बढ़िया सा रिकॉर्ड करके गृह मंत्री को सुना दीजिएगा। इस बात को याद रखिएगा कि डीसीपी साहब प्रमोट होकर के चले जाएँगे, डीजीपी बन जाएँगे, लेकिन जो आज इस देश की आर्मी के साथ हो रहा है वो बात किसी दिन किसी भी पुलिस के साथ हो सकता है। इस बात को याद रखिएगा, इस बात को याद रखिएगा कि आज जिस तरीके से देश के लिए जो सम्मान की बात है, जो सर्वोच्च बलिदान की बात है, अगर उनकी नौकरी को ठेके पे किया जा रहा है तो कल आपकी नौकरी को भी ठेके पे किया जा सकता है। इसीलिए कांग्रेस पार्टी पिछले 12 तारीख से यह Satyagraha कर रही है। लेकिन यह जो Satyagraha है, जंतर मंतर पे जो Satyagraha हो रहा है, इस Satyagraha का मूल कारण यह भी है कि हम सिर्फ अपने नेता को नहीं बचाना चाहते हैं। मीडिया वालों, मैं आपसे खास करके कहना चाहता हूं, हम अपने नेता को नहीं बचाना चाहते हैं। एक कहावत है, सच को आंच नहीं होता है। हमको अपने नेता की चिंता नहीं है। हमारा नेता कुछ गलत नहीं किया और सरकार उसका कुछ गलत नहीं कर सकती, इस बात को याद रखिएगा। हमको अपने नेता की चिंता नहीं होती है। और हम इस सरकार को कहते हैं, साहेब, हर चीज का एक मंत्र नहीं होता है। बीजेपी चाहती है कि हर नेता पे एक ही जंतर का इस्तेमाल कर ले। तो मैं भाजपाइयों को कहना चाहता हूं, रे भाजपा वालों, ये राहुल गांधी हैं, इंदिरा गांधी के परिवार से आते हैं, राजीव गांधी के बेटा हैं, आतंकवादी से नहीं डरे, तुम तो वैसे भी माफी मांगने वाले लोग हो भाई, तुमसे क्या डरेंगे यार। ईडी उडी से डर नहीं लगता है। ईडी से हम अपने नेता को नहीं बता, बचाना चाहते हैं, हम बस इस देश की जनता को बताना चाहते हैं कि ईडी इनके घर पे आया क्यों है। ईडी इनके घर पे इसलिए आया है कि मोदी जी को कोई साधु बता दिया है कि विपक्ष के सारे नेताओं पे एक ही कैप्सूल इस्तेमाल कीजिए। एक कैप्सूल सबके ऊपर बराबर लागू नहीं होता है, सब धन बाईस पसेरी नहीं होता है। इनको लगता है कि एक बार ईडी भेज देंगे तो कांग्रेस पार्टी डर जाएगी, कांग्रेस के कार्यकर्ता डर जाएंगे और चुप होकर के बैठ जाएंगे कि देखो देखो इसके नेता के ऊपर ईडी आ गया है तो कार्यकर्ता को कौन पूछता है। कांग्रेस पार्टी के अंदर इस बात का जज्बा है कि अगर हम देश को अंग्रेजों से आजाद करा सकते हैं तो इस देश को हम अंग्रेजों के चापलूसों से भी मुक्त कराएंगे। इस बात को याद रखिएगा, इस बात को याद रखिएगा कि आपने देश के साथ जो खिलवाड़ किया है उस खिलवाड़ के खिलाफ हैं हम। उस खिलवाड़ के खिलाफ क्यों हैं हम? कि आपने इस देश को सपना दिखा करके, आपने इस देश के लोगों को उम्मीद जगा करके उनके साथ धोखा किया है। ये हम नहीं बोले थे, श्री श्री 108 श्री माननीय प्रधानमंत्री जी बोले थे कि हर साल 2 करोड़ नौकरी दी जाएगी। क्या मीडिया वाले, मोदी जी बोले थे ना कि हम बोले थे? अरे बोलिए ना महाराज, आपको भी बोलना पड़ेगा, याद रखिएगा इस बात को।
सबकी बारी आएगी, इस बात को याद रखिएगा। अरे हमारे लिए क्या है, जब तक जेल में चना रहेगा, आना जाना लगा रहेगा, हमको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बारी सबकी आएगी, इस बात को याद रखिएगा। कहे थे ना मोदी जी कि हर साल दो करोड़ रोजगार देंगे, बोले थे कि नहीं बोले थे? अरे बोलिए ना, आप कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, भाजपा के थोड़े हैं कि डर जाएंगे। बोलिए, बोले थे ना, बोले थे ना कि महंगाई कम होगी, बोले थे ना खाते में पंद्रह लाख रुपया आएगा, बोले थे ना अच्छा दिन आएगा, आया क्या? मोदी जी के स्टाइल में पूछूं क्या, आया क्या? अब नया जुमला आया है, अब नया जुमला आया है कि हम Agnipath लेकर के आए हैं। एगो भाजपा का नेता ईमानदार है, कैलाश विजयवर्गीय को धन्यवाद देना चाहिए। कम से कम उसने इस देश के नौजवानों की शंका दूर कर दी। उन्होंने बता दिया भाजपा की नई योजना है तैयार, भाजपा ऑफिस में सभी नौजवान बनेंगे चौकीदार। यही योजना है ना। लेकिन मैं कहता हूं विजयवर्गीय जी, आपका बेटा बल्ला बहुत बढ़िया चलाता है, अफसर पे बैट चला रहा था, उसको बीजेपी ऑफिस में क्यों नहीं सिक्योरिटी गार्ड बना देते हैं? मंत्री का बेटा बनेगा सेक्रेटरी, मंत्री का बेटा बनेगा बीसीसीआई का सेक्रेटरी, और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपा ऑफिस में सिक्योरिटी गार्ड। हाय रे हिपोक्रेसी, इसी को हिपोक्रेसी कहते हैं ना। और बेईमानी किसको कहते हैं? देश की जनता को लगा कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सच ही बोलेंगे। मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगों ने। मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया। मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया। मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो देश ने थाली बजाया। सब कुछ किया इस देश ने, लेकिन देश अब तक इंतजार कर रहा है कि मोदी जी जो हमको कहे थे उसमें से एक भी चीज पूरा नहीं किए हैं। और ये देश की जो परिस्थिति है, इस परिस्थिति पे मुखर होकर के हमारे नेता बोलते हैं, इस बात का हमको गर्व है कि सरकार के सामने बिना झुके कोई लड़ता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है। उसको डराना चाहते हैं, उसको डराना चाहते हैं, उसको झुकाना चाहते हैं। अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चौकीदार, मोदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चौकीदार। ये चौकीदार नहीं है, ये देश के ठेकेदार हैं। और ये देश के ठेकेदार कैसे हैं? क्योंकि इस देश के लोगों का, उनके भविष्य को ये ठेके पे कर देना चाहते हैं।